हेलो इस्टुडेंट कैसे हो आप स्वागात्यवार फिर से मेरे डिप्चर अरविंद मैं थैंड गरामर में तो फ्रेंड आज मैं फिर उठाया हूं कलास नाइन्थ का कोश्चन है जिस चेप्टर करना में रेखा हैं और कौन इंगलिस में इसको लाइन्स एंड एंगल्स बो देखाएगा तो कमप्टेशन एक्जाम के लिए भी कुईस्टन बहुत ही महत्रपूड है तो इस चलिए इसको शुरू करते कैसे सालब करते हैं इससे सबसे पहले इसमें आपको देखना पड़ता है निकि दिखना पड़ता है तो मैं शुरू करता हूं लिखना यहां लिख देंगे आप दिया है दिया है जिसको इंग्लिज में बोला जाता है गिवन हो जाएगा तो जो दिया है उसको लिखा जाता है तो आपको क्या-क्या मालूम है कोडर मालूम है तथा कोडर को 65 और कोडर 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 मालूम है अपको 65 और 15 यहां पर चत्र अच्छर यहां पर प्वाइंट होता है कोना सिर्स होता हुं वहां पर लिखा जाता है पैसा टंस और पिर इसको दे दिया है cdf यहां सुरूअ किसे इक फैटैसंस दिया है तो इसके बात देखें घ्यानत क्या कर देखें नहीं नहीं है तो ग्याद करना से बापको एक कोंड जिसका नाम कोंड डी एफ ई बराबर कोश्चन मर्ग अच्छन लगा देजी कि यह आपको मौलुम करना है जब आप ढूडेंगे इस चित्र में कि डी एफ ई है कहां देंगे डी एफ ई यही कोंड आपको ग्याद करना यह कितना होगा ठीक है तो इसका प्रकिरिया क्या करते हैं पहले इसको आप समझते हैं समझा जाता है कैसे कैसे उसको ग्याद किया जा सकता है और उसको जानने से पहले आपको मालूम होना चाहिए दो समांतर रेखा को जब एक तिरे रेखा काड़ती है तो उसके आठ कोंड बनता है तो उ आपको उसको समझना बहुत जरोगी हैं, आप उसको जरुवाज करके तब इसको समझ पाएंगे, तो अब चलिए lee करते हैं, यहांसे कोशे में जो दिया था वह हम ने लिखा है, अब यहांसे परमाड लिखते हैं, परमाड उथ्पत्य भी लिखा जाता है, तो परमाड मी में तेशन सो मालूम होग सबी और हमको कहीं से अगर और और मालूँ आपको मालूम हो जाएगा तिरभुज के नियम क्या होता है तिरभुज के तीनों कोणों का एक फल एक्सासियंस होता है जब दो कोण मालूम हो जाएगा तो एक कोण आटिमेटिक मालूम हो जाएगा उसी पर रखने से तो इसको हमको ग्याद करना चलो आगे बढ़ते हैं ये ग्याद करना अगर हमको इधर सी मालूम हो जाए ये वाला कौड ये वाला कौड मालूम हो जाए तो ये भी वही इतना होता है क्योंकि ये क्या होता है सिरसा विमू कौड होता है यहां पर हम प्सक्राइब देखें एक रैखा है जैब दोनों इस दोनों समांतर रेखा है जब तिर्यक रेखा यहां पर हम समझाने के लिए बढ़ा दे रहा हूं कि यह देखी यह आपका बन रहा है क्या तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहां से हेल्प से इसको करेंगे तब देखें तथा करके लिख देजिए आपका बी जी बी सीडि और लेक है कोicias रेक सरल रेखा है यह क्या है सरल रेखा है ठीक है इस नाति क्या होगा इस दोनों कोड़ का उक्फन क्या होता है एक सविधे झालं करके से नातिक कंकेसे आण तो लिखेंगे इसलिए क्या होगा A, B, D A, B, D प्लस इस code को C को लिखने के लिए चलिए लिख देते B, C, E code B, C, E हमने लिख दिया B, C, E दोनों का एक होता है एकसो असी अन्स होता है तो अगर हम कहे रहे हैं इस दोनों कोड़ों का एकफ़र बोला जाता है जिसको इंग्रिज़ में बोलते हैं को इंटेरियर एंगल तब इन दोनों कोड़ों के फिर अस्वासिन्स होता है यह मालूम है अब आपको देखें कि दोनों में से एक मालूम है आपको मालूम है कोड़ का चिन नहीं बनाया इसके जगह आप 65 अंसे लिख दीजिए पलस और यही आपको मालूम करना है कोड़ B C E छोड़ दीजिए बराबर एक्सवासियन्स आप इसको पच्छंदर करेंगे कोड़ B C E बराबर एक्सवासि यह पलस से उस तरब जाता माइनस हो जाएगा तब आपका कोड B C E बराबर हो गया आपका 65 में जब आप 15 जोड़ेंगे तब हो जाएगा 80 तेनिक एक्सवासिए पंदरा अंस हो गया अब अगर यह 115 आया तो यह भी क्या होगा 115 होगा उसका रेजर आपको देना पड़ेगा आकरे में अब यह 115 इसको क्यों 115 कह रहे हैं तो मैं इसको लिख देता हूं कि इसलिए इसलिए कचिन पुना बना देजिए कोड इधर वाला कोड आपका देखिए F C D लेकिन आप पह कोड डी हो जाएगा डीके बाद आपको यह लिखना है D C F D C F D C F D C F B क्या होगा 115 होगा ओके अगर यह आपका है इसमें क्या होता है यहें तो दो रिखा एक दुसरे को परते च्जिद करते हैं तो यह कोड़ इसके बरबर होता है और इसको सिरसा विमुख कोड़ु बोलते हैं तो वही हमने लिखा है कि अगर आपका इधर वाला मालूम हो गया यहां पर देखेंगे दुक्रास कांट रहा है यह मालूम हो गया तो यह भी आपका दोनों ब्रंपर होगा एक सब पंदरांस होगा अब उसका रेजन आपको लिखना पड़ेगा यहां पर लिख देंगे अख करिए क्षोब पंदरांस अब जब एक 2016 अंद्र को मॉलम होगा अब हमको इस त्रहुजमी में जब इंट्री करेंगे आप दो कोडमालूम हो चुका यह अ區 मालूम है तो तर्छ की नियम से विसको गयाद कर लिते हैं तो इट्रेंड अब चलते हैं तिर्भुज में तिर्भुज का नाम देखें आप C, D, F भी लिख सकते हैं याफ, D, C भी लिख सकते हैं लेकिन इसमें क्या उतक करम देखते हैं पहले C आता, D आता, Y, F आता इसे ना तिस उचित क्या पड़ेगा C, D, Y, F लिखेंगे अब तिर्भुज, अब तिर्भुज C, D, F में तिक हैं अब लिखेंगे हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि आप क्या जानते हैं मैं लिख नहीं रहा हूं तिर्भुज के तीनों अंता कोड़ों को एक पर लक्स्वासियंस होता है हम यह जानते हैं लेकिन अब तीनों कोड़ों को मैं अच्छरा में ब्रक्त कर दे रहा हूं तो देखिए सबसे पहले हम C ही लिख देते हैं CDF ही लिख देते हैं लेकिन इसका आपका देखिए DIA CDF यहाँ पर दिया तो पहले ही सुराद करते हैं कोड CDF एक Cleo गया 수 दिए एनने के देखी के पीछम डी है तो डी वाला हो गया अब इसको लिखेंगी जब तो आपको ही मालूम करना है तो इसको देखें आप दिया है DARK लृप ए दिय ध्या है DARK यहां तक सितक नहीं दिया है यहां तक दे दिय है तो इसको लिख दीजिए जभी हम ग्यात की हैं देखें हाँ पर dcf लिखेंगे ताकि अच्छर में लखाए तो कोड़ dcf अब इन तीनों कोड़ों को फ़र्ण कितना आएगा 1808 आता है ठीक है अब इसे में इस दो कोड़ आपको मालूम है कौन कोड़ cdf यह आपको दिया है cdf देखे क्या दिया 25 तो इसके जगह पर हम लिख देंगे 25 प्लस कोड़ df ही मालूम है df यही तो ग्यात करना है तो इसको छोड़ दीजे कोड़ df और फिर प्लस करके आप लिख दीजिए प्लस करके किसको लिखेंगे dcf कोड़ का चिन नहा रहेगा dcf यह भी ग्या आंस है तीनों कोड़ों कोड़ तिरफश के कितना होना चाहिए 180 असी अंस बाकि इधर बहुत तीजी है अब हमें 35 15 को जुड़ लेंगे तो यह 155 हो जाएगा 20 30 50 है नहीं कि 150 अंस दोनों का जुड़ क्या हो गया 150 हो गया अब पलस ही ग्यात करना इसको लिखते रहे है df बराबर 180 अंस तो अब पच्छंदर करतेंगे कोड़ df e बराबर 180 इधर इसके चिनव परते लेकिन यह धर पलस है जब बराबर को उस पर गया माइनस 150 अंस तो कोड़ df e बराबर कितना आ गया 30 हो गया तो ही टेंट ही हो गया आपका आइंस्वर तो बहुत ही जी है लेकि इसके पहले वीडियो आया आपको और मालूम होना चाहिए क्या मालूम होना चाहिए मैं बता देता हूं थोड़ा सा कि देखिए दो समांतर रेखा होता है इसको जब तिरे रेखा काड़ता है तेहां पर चार कोड़ बना तो इसका रिलेशन क्या होता है पांस प्रकार की र एतर समझ में आएगा तो इस तरह का वीडियो और में लेके आऊंगा कई कुशन इस फिर बताऊंगा तो अगला वीडियो प्राप्त करने लिए चैनल के जरू सस्क्राइब करेंगे बेल आगान के जरू दबाएंगे ताकि जैसे में वीडियो भीजू आपको तुरंद का झांक से